हेलो एवरीवन वेल्कम फ्रेंड्स मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि क्योंकि मैंने पहले एक वीडियो बनाई थे भी कि तुक्का मारना है हमारे इंट्रेंस एक्जाम में अलहाबाद इनुश्टी के सही है कि नहीं तो माइनस मारकिंग नहीं है तो मैंने कहा बिल इसलिए मैंने वीडियो मनाई है मैं इस वीडियो में कोई फ्वाल्तु वाली बात नहीं करूंगा सइन्टिफिक तरीके से मैं आपको बताऊंगा तो अपने रिक्वेस्ट की थी कि कल ही मेरा पेपर हम लोगा पेपर है इसलिए और आपको वीडियो पेपर से पहले प्रबिविल्टी का जो कि mathematics का एक बहुत बड़ा ब्रांचा 10, 12 और अपर mathematics में ये यूज होती है ये कोई फाल्तु चीज नहीं है इसलिए ये पढ़ा जाती है तो कैसे हम अपने probability सही होने की double करेंगे या अच्छी करेंगे ये मैं बताऊंगा उसके बाद मैं दो और तरी बताऊंगा तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को तो इस वीडियो में देखें मैं क्लिक question ले रहा हूं आपके सामने आपके example के लिए माला आपके सामने एक question ऐसा आया ठीक अब इसके आपके सामने चार option है अगर आप ऐसे तुक्का मारोंगे मालो इन चारों मेंसे क तो आपके सही होने की probability क्या होगी एक बट्टे चार कुछ चार मैंसे कोई एक सही होगा मतलब सही होने की probability आपके लेकी 25 पसे लेकिन अगर आप इसमें elimination process का यूज करोगे एक को हटाने का अब जैसे अपने पढ़ार question राज़िपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है तो एक चीजा को clear होगई कि राज़िपाल की नियुक्ति राजपाल तो कटता ही नहीं करेगा तो एक option आपका गलत हो गया इसको आप तुरंद काट दो अब देखिए अभी भी आपको आप सही answer नहीं पता है अभी भी आपको correct answer नहीं पता है तो इन तीन में से कोई एक होगा अब आपको मालो इसके आगे नहीं पता कौन गलत होगा तो आप इन तीनों में इस तुका मारेंगे तो आपकी probability अप तुका की एक पट्टी तीन हो जाएगी मतलब 33% आपके सही होने के chance होगी अब आपके probability के सही success का chance होगा तो अब आप देखिए आपकी स्थिति माली जो और अच्छी होगी आपको पता है कि या राज्यपाल को नहीं होगा मुख्यमंत्री भी नहीं होगा कि मुख्यमंत्री और वो एक स्तर के होते हैं त आप इन दोनों में confused हो अब तो काप इन दोनों में मारिए तो आपकी probability एक बट्टे दो होगी जो कि 50% तो कहां आपकी probability पहले इन चार में से 25% हो रहे थी और कहां ये बढ़के 50% होगी तो मैंने यहीं लिखा कि कैसे double करेंगे अपने आप probability को अब हम बात करें कि आपको य आपने एक चीज पता की कि इन option में आपको चुनना हो तो सबसे appropriate option कौन सा होता है तो यह देखिए मैंने एक सरवे पता हुआ था जिसमें पताते रहा था what is the most common answer on multiple choice test तो यहाँ पे इनों लिखा है C सबसे जादे सही होने के chance होते हैं इसके करीबर इसके सही होने के chance सबसे जादे होते हैं चारों option में देखिए यही लिखा है लेकिन मैं आपको यह नहीं कहुँआ कि आप सारे में C मार मार के आओ ऐसा मत करना क्योंकि आपको कोशन ऐसे पढ़ गया तो मुखी मंत्री ला गया हो गया है क्या नहीं हाँ अगर आप तुक्का मार रहे हो तो एक पर C की देख लेना ठीक क्योंकि किसी सर्वे में किसी ने कुछ किया है महनत तो उसने एक रजल्ट दिया है ठीक अब मैं आगे बताता हूं मेरी तीसरी सबसे बड़ी चीश ओयमार में अब आपको ओयमार में जादे पैमाने पर तुक्का मार ना है करीब हम दस के एक रो में मानने लगाना जैसे कि A, B, D, C, E, ऐसे मारोगे तो लग अच्छा हो तो होगा वर्नन नहीं, लेकिन एक तरीका में आपको बताओ, आप तीन-दस आपको करने हैं तो के में, तीन-दस के पेर बनाओ, पहले पेर में आपको एक से सी को तीन वर्टो के मारो, लाइन से तीन, फ फिर आप ऐसे एक उकल लुँँ, ऐसे में क्या होगा कि आपको तीन पेर बन गए दस में नौ, तीन-दस के, आपके इनमें से एक-एक भी सही हो गया, पहलोग की एक C हो गया, इसमें से कोई-एक बी हो गया, तो आपके नौ में तीन सही हो जाएगे, मतलब एक बट्टे 3 क के प्रब्रबबिल्टी के साथ अप 33% सकसेज में होगे है मतलब यह 33% सकसेज ता है और ऐसा ओप्समें कभी नहीं होता कि लगातार देखिए अप आप CCC की हो तो ऐसा नहीं होगा कि A, B, D होगा ऐसा नहीं होता है वोगी एक आपका फस जाएगा इसमें ऐसे करके मिनमम आप के तीन आप सही कर ले जाओ तो आपकी दसमी से तीन हो गए सही तो 30% आपके अच्छे मार्स केवल तुक्के से आ सकते हैं तो आई होप आपको यह समझ में आये होगी तो यही मैंने पूरी तीन ट्रिक बनाई हुई है तो फ्रेंड्स आई होप आपको यह पूरा वीडियो सम प्रेंट अपको मैं पहले से बस्ट अफ्लक बोल ला हूँ आपके एकजान के लिए भगवान करे आपका होजाए सबका हो जाए ऐसा हो नहीं सकता तो आपने और भी फॉर्म डाले हो यह यूम नहीं होता है तो किसी अच्छे ब्यच्जियों में हो जाए अगर आपका अप अच्छी तरीकिये से हो जाए यह मैं आप भगवान से प्रात्ना करूंगा तो बेस्ट आफ लक एवरीवन आप पेपर देके आईए और अभी आपको कोई डाउट हो पेपर के पहले बिल्कुल पुछ लिजे मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा तो थैंक्स थैंक्स पर मास्टी तरीकिये से जापके यह भी यह है